सो गाइस हमारे बहुत सारे भाई लोगों के पास ये मैसेज लिख करके आ रहा है कि उनका india post payment bank का जो खाता है उसे ब्लॉक कर दिया गया है, फ्रीज कर दिया गया है। और ये जो मैसेज है अलग अलग यूपीआई से अलग अलग तरीके से लिख करके आ रहा है। जैसे कि यहाँ पर पेटीएम से पेमेंट करने पर यहाँ पर लिख करके चला आ रहा है your India post payment bank account is blocked और frozen, don't worry money has not been deducted, please use another account to complete this payment. यानी कि यहाँ पर लिखा है कि आपका जो india post payment bank का जो खाता है वो उसको ब्लॉक कर दिया गया है या फिर फ्रीज कर दिया गया है, जिसकी वजह से आपके अकाउंट से यहाँ पर पेमेंट नहीं होगा। ठीक है, आप पेमेंट करने के लिए कोई दूसरा खाता का प्रयोग करें। ठीक है, तो बेसिकली अगर गूगल पे फ़ोनपे के माध्यम से अगर आप जो है कि पेमेंट करेंगे तो आपके सामने कुछ इसी तरीके से लिख करके आएगा कि आपका जो india post payment bank का जो खाता है वो ब्लॉक कर दिया गया है या फिर फ्रीज कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आपके खाते को क्यों ब्लॉक किया गया है, क्यों फ्रीज किया गया है और इसे अनफ्रीज कैसे करेंगे, इसके लिए क्या प्रोसेस है, आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, जिससे कि आप लोगों को सही और सटीक जानकारी मिल सके। अब देखिए, सबसे पहले तो बात करते हैं कि जैसा कि आप सभी को पता है कि india post payment bank एक पेमेंट निश का बैंक है, यानी कि ये एक पेमेंट बैंक है, जैसे फिनो पेमेंट बैंक हो गया, एयरटेल पेमेंट बैंक हो गया। ठीक है, लेकिन सेकंड कंडीशन ये है कि अगर आप लोग जीरो बैलेंस अकाउंट ओपनिंग कराते हैं इंडिया पोस्ट में तो आप लोग को लिमिट बहुत ही कम मिलता है, लगभग बीस हज़ार का। तो अगर आप देखिए बीस हज़ार से अगर ज़्यादा का ट्रांजैक्शन एक दिन में कर रहे हैं या फिर करने की कोशिश कर रहे हैं और आपने लगभग दो दिन तीन तीन दिन तक अगर आपने जो है कि लगातार ट्राई किया ज़्यादा पेमेंट करने के लिए, तो ऐसे में पोस्ट ऑफिस बैंक को लगता है कि कहीं ना कहीं आपके साथ कोई फ्रॉड कर रहा है या फिर आप खुद फ्रॉड कर रहे हो किसी के साथ, इस तरीके से बैंक को लगता है, तब आपके अकाउंट को जो है कि फ्रीज कर देता है, ठीक है, ब्लॉक कर देता है। और अगर कोई जो है कि अगर आपके ऊपर पेमेंट करता है आपके जो है कि india post payment bank में, ठीक है, और अगर वो साइबर क्राइम ब्रांच में जा कर के जो है कि कंप्लेन कर देता है कि इस बंदे ने मेरे साथ फ्रॉड करके अपने खाते में पैसे ले लिया है या फिर मंगा लिया है, तो ऐसे केस में भी आपके खाते को जो है कि जो है कि फ्रीज या अनब्लॉक या फिर ब्लॉक कर दिया जाता है। तो ऐसे केस में आप लोग कैसे ठीक करेंगे इसे? तो देखिए, अगर आपका जो है कि खाता अगर आपका फ्रीज कर दिया गया है साइबर क्राइम ब्रांच से, तब तो भैया आपको देखिए साइबर क्राइम ब्रांच को कांटेक्ट करना होगा या फिर जिसने भी कंप्लेन किया है उससे कांटेक्ट करना होगा कि वो अपना कंप्लेन वापस ले और आपका जो है कि आपका जो अकाउंट ब्लॉक किया गया है, फ्रॉड फ्रीज किया गया है, वो अनफ्रीज हो जाए, यानी कि अनब्लॉक हो जाए। ठीक है, और सेकंड कंडीशन ये है कि अगर आपका जो है कि ब्रांच के थ्रू ब्लॉक किया गया है तो आपको जाकर के केवाईसी अपडेट एक बार करा लेनी है और केवाईसी अपडेट जब आप कराओगे तो जो आपका खाता है वो अनब्लॉक हो जाएगा, अनफ्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो ये देखिए दोनों केस हैं, दोनों के केस में अलग अलग तरीके से आप लोग जो है कि अपने खाते को अनफ्रीज करा सकते हैं, अनब्लॉक कर सक, करा सकते हैं। ठीक है, तो आई होप कि आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ।